Hello everyone, welcome to LegalStix Law School. मेरा नाम है काशिफ खान और आज हम लोग बात करेंगे Amit Shah जी को जो Letter भेजा गया है Delhi Bar Council की तरफ से, उसके बारे में। इन Letter में इन्होंने तेरह ऐसे न्यू अमेंडमेंट्स की बात करी है जो हमारे तीनों क्रिमिनल लॉज में ज़रूरत है अभी के टाइम में। बहुत सारे सुप्रीम कोर्ट के केसेस का रेफरेंस यहाँ पे दिया गया है और कहा गया है कि इन अमेंडमेंट्स के बगैर इन लॉ को इम्प्लीमेंट करना अभी जो है वो सही नहीं होगा। तो ये जो सारे रिकमेंडेशन एक तरह से हम कह लें जो Delhi Bar Council की तरफ से दिए गए हैं उनको हम लोग देखेंगे और ये भी देखेंगे कि क्या ये जो इम्प्लीमेंटेशन की डेट रखी गई है एक जुलाई दो हज़ार चौबीस, क्या इसको एक्सटेंड किया जा सकता है। तो ये सारी चीज़ों को आज इस वीडियो में हम डिस्कस करते हैं। वीडियो आपके लिए एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगी, तो वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं honourable union home minister government of India को एक Letter लिखा गया है और इसमें जो सब्जेक्ट है इसका regarding the amendments in three criminal laws and their implication on the criminal justice system and legal profession. So यहाँ पर बहुत सारे अमेंडमेंट्स इन्होंने, जैसे कि मैंने बताया, तेरह अमेंडमेंट्स इन्होंने यहाँ पर रिकमेंड किए हैं कि इन तीनों क्रिमिनल लॉज में करने ज़रूरी हैं और यहाँ पे इन्होंने बहुत सारे सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट का रेफरेंस भी दिया है। स्टार्ट करते हैं एक एक करके। तो सबसे पहले तो इन्होंने यही कहा है कि जो पुलिस कस्टडी वाला जो रूल्स आपने लाया है नया, वो रूल यहाँ पे सही नहीं है। और इन्होंने पहली बात तो एक कमेटी जो बनाई गई थी उसको भी यहाँ पे रिकमेंड किया है। इन्होंने सुप्रीम कोर्ट के बारे में और सुप्रीम कोर्ट का जितनी भी रूलिंग्स है उनको बताया है। इन्होंने कहा है कि जस्टिस मलिमत की कमेटी थी, इन्होंने जो रिकमेंडेशन दिया था उस रिकमेंडेशन को भी यहाँ पे आपने इग्नोर किया है इस पूरे के पूरे लॉ को बनाने में। तो चलिए एक एक करके देखते हैं क्या क्या जो है चेंजेस जो है रिकमेंड किए हैं यहाँ पे बार काउंसिल ऑफ दिल्ली ने। तो सबसे पहले अगर हम बात करें यहाँ पर, तो सबसे पहला जो रिकमेंडेशन है कि पुलिस रिमांड के ऊपर है। पुलिस रिमांड जो है पहले पंद्रह दिन की थी, अभी भी आपको जो है पंद्रह दिन की है, लेकिन यहाँ पे जो पंद्रह दिन जो दिया जाता था पुलिस रिमांड वो इनिशियल पीरियड में दिया जाता था। मतलब कि जिस दिन अरेस्ट किया गया है कि उसको उस दिन से पंद्रह दिन के लिए पुलिस कस्टडी में उसको दिया जा सकता था, डिफरेंट पार्ट में भी दिया जा सकता था और एक बार में भी दिया जा सकता था। लेकिन अभी यहाँ पे ना फोर्टी और सिक्सटी डेज़ का रूल रख दिया है कि पहले चालीस और पहले जो साठ दिन होंगे उसमें पंद्रह दिन कभी भी आपको पुलिस कस्टडी में दिया जा सकता है। मतलब कि फॉर एग्जांपल के तौर पे हम अगर देखें तो पहले जब पुलिस अरेस्ट करके किसी को लाती है तो पाँच दिन के लिए पुलिस कस्टडी में उसको रख दिया जाएगा। फिर मान लीजिए अगले दस दिन जो है वो जुडिशियल कस्टडी में रहेगा, फिर वो जो है फिर पाँच दिन के लिए हो सकता है पुलिस उसको फिर से कस्टडी में मांग ले, फिर यहाँ पे अगले दस दिन के लिए फिर उसको जो है वो जुडिशियल कस्टडी में भेज दिया जाए और फिर जो है पाँच दिन के लिए यहाँ पे पुलिस कस्टडी में। तो ऐसे करके पार्ट पार्ट में भी यहाँ पे इनिशियल फोर्टी डेज़ में यहाँ पे पुलिस कस्टडी में लिया जा सकता है और अगर ऐसा कोई केस है जिसमें दस साल से ज़्यादा की सज़ा है तो उसमें इनिशियल सिक्सटी डेज़ में जो है वो पुलिस कस्टडी में लिया जा सकता है। तो ये एक रूल बनाया गया और इस रूल जो है हमारे सी आर पी सी मतलब कि अभी का भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता में आपको ये चीज़ देखने को मिलेगी। इसको यहाँ पे अपोज किया है। यहाँ कहा है कि ये एक तरह से एट्रोसिटीज़ होगा, ये डेंजरस होगा अगर इस तरीके की हम पावर अगर हम पुलिस को देते हैं तो, क्योंकि पुलिस इस तरीके की पावर का बहुत ज़्यादा यूज़ करती है और कस्टोडियल वॉयलेंस होने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं इस केस में। तो पहला तो ये रिकमेंडेशन दिया है और कहा है कि बहुत सारे जो हमारे फंडामेंटल राइट हैं उसका वॉयलेशन है, जो हमारी सिविल लिबर्टी है, ह्यूमन राइट्स हैं उसका वॉयलेशन है। और यहाँ पर पंद्रह दिन से ज़्यादा जो इनिशियल पीरियड में ही आपको देना है पुलिस कस्टडी, यही रूल सही था। अभी का जो रूल लाया गया है वो रूल जो है वो गलत है यहाँ पर। आगे अगर हम बात करें यहाँ पर तो आगे आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा कि हैंडकफिंग के ऊपर जो है जो नया रूल यहाँ पे लाया गया है कि हैंडकफिंग जो है बहुत सारे केसेस में बिना कोर्ट की परमिशन से जो है वो कर सकती है पुलिस। पहले जो रूल था आपको मालूम होगा कि पहले हैंडकफिंग का रूल जो है सुप्रीम कोर्ट ने हटा दिया था सुनील बत्रा वर्सेस दिल्ली एडमिनिस्ट्रेशन और प्रेम शंकर शुक्ला 1980 के केस में। और यहाँ पे कहा गया था कि हैंडकफिंग अगर करना ही है तो वहाँ पे आपको कोर्ट की परमिशन लेनी पड़ेगी क्योंकि ये ह्यूमन राइट्स का वॉयलेशन है। लेकिन अगेन ये पावर फिर से जो है वो दे दी गई है मतलब इस लेजिस्लेशन के द्वारा। तो यहाँ पर कहा जा रहा है कि ये जो लॉ है ये एट्रोसिटीज़ क्रिएट करेगा और यहाँ पर जो है वो बहुत ज़्यादा जो है वो पुलिस को पावर दे देगा। देन आता है सॉलिटरी कन्फाइनमेंट के ऊपर जो है यहाँ पे सॉलिटरी कन्फाइनमेंट को है सुनील बत्रा वर्सेस दिल्ली एडमिनिस्ट्रेशन के केस में सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि एक बारबेरिक है और अनसिविलाइज्ड है। तो आपको सेक्शन 73 एंड 74 में जो है आपको सॉलिटरी कन्फाइनमेंट का पूरा रूल मिलता था आपके आईपीसी में, लेकिन अभी जो है इसको सेक्शन 11 और सेक्शन 12 में डाल दिया गया है। तो यहाँ पे कहा गया कि इस चीज़ को क्यों नहीं ड्रॉप किया गया जब सुप्रीम कोर्ट की तरफ से यहाँ पर आपको ये चीज़ें कही गई थी, इस चीज़ को हटाने के लिए कहा गया था। तो आपने नया लॉ लाया है तो इस नए लॉ में आपको इस चीज़ को भी हटा देना चाहिए था। देन कम्युनिटी सर्विस की बात की गई है। कम्युनिटी सर्विस का जो प्रोविज़न है सेक्शन फोर एफ में आपको एक देखने को मिलेगा। पनिशमेंट में एक नई जो है पनिशमेंट ऐड की गई है कम्युनिटी सर्विस। जैसे कि कोई भी अगर इंसान थेफ्ट करता है ऐसे गुड्स का जिसकी वैल्यू पाँच सौ रुपये तक की है, पाँच हज़ार रुपये तक की है, उसके बाद डिफामेशन के केस में, पब्लिक मिसकंडक्ट के केस में, तो इन सब सिचुएशन में जो कोर्ट है उसके पास ये राइट है कि वो कम्युनिटी सर्विस का पनिशमेंट दे सकता है। कम्युनिटी सर्विस क्या मतलब कि आपको सोसाइटी में कुछ ऐसा काम करना पड़ेगा जो पब्लिक पब्लिक बेनिफिट के लिए होगा, पब्लिक वेलफेयर के लिए होगा। हो सकता है यहाँ पे आपको टॉयलेट्स क्लीन करने के लिए आपको काम दिया जाए, स्ट्रीट क्लीन करने के लिए काम दिया जाए। तो यहाँ पर एक चीज़ कही जा रही है इनके तरफ से कि ये जो पनिशमेंट है ये एक तरह से आर्बिट्रेरी है, अनरेगुलेटरी है और अनस्पेसिफिक है, क्योंकि बहुत सारे ऐसे लोग होंगे सोसाइटी के जिनसे अगर वो काम कराया जाएगा तो उनके जो राइट्स हैं उनका एक तरह से वॉयलेशन होगा। इस तरीके की जो पनिशमेंट है वो अनडिग्निफाइड मैनर में जो है वो काम करेगी, ठीक है। अगर इस तरीके का हम पनिशमेंट को इम्पोज करते हैं तो क्यों? क्योंकि हो सकता है सोसाइटी का जो बड़ा लोग है, अब अगर मान लीजिए कोई बड़े लोग हैं, बहुत अमीर लोग हैं, या फिर कोई सोसाइटी में बहुत ही रिस्पेक्टेड पर्सन है, उसको हम कहें कि टॉयलेट साफ़ करो, उसको कहें हम रोड क्लीन करो एज अ पनिशमेंट, तो उनकी सोसाइटी में रिस्पेक्ट और चीज़ें कम हो जाएंगी। तो यहाँ पर एक इनका ये मानना है। लेकिन मेरा यहाँ पे ओपिनियन है कि इन सब चीज़ों में हमें नहीं देखना चाहिए, क्योंकि कभी कभी जब इलेक्शन आते हैं, चीज़ें आती हैं, आप देखते हैं बड़े बड़े नेता आपके जो है वो रोड को साफ़ करते हैं, टॉयलेट को क्लीन करते हैं, ये दिखाने के लिए कि एक स्वच्छ भारत अभियान हम चला रहे हैं। तो जब वहाँ पर उनकी जो है इमेज ख़राब नहीं हो रही, उनकी रिस्पेक्ट कम नहीं हो रही है, तो यहाँ पर जो है वो रिस्पेक्ट कैसे कम होगी। फिर आगे हम लोग अगर बात करें यहाँ पे, तो आगे आपको देखने को मिलेगा ऑर्गेनाइज क्राइम के ऊपर जो है इन्होंने कहा है कि गलत है, इसको आपको इसमें नहीं डालना चाहिए। क्यों? क्योंकि ऑर्गेनाइज क्राइम ऑलरेडी एक स्पेसिफिक लॉ के अंदर पनिशेबल है। मकोका का एक लॉ है जिसमें ऑर्गेनाइज क्राइम को पनिश किया गया है। तो जब हम स्पेशल लॉ किसी भी प्रोविज़न के ऊपर रखते हैं, तो किसी भी चीज़ को पनिश करते हैं किसी भी स्पेशल लॉ में, तो उसके लिए जनरल लॉ बनाने की ज़रूरत नहीं। अगर हम उसके लिए फिर जनरल लॉ बनाएंगे तो यहाँ पे फिर उस जनरल लॉ का मिसयूज़ होगा। लोग जो है स्पेशल लॉ में पनिश ना करके उसमें जनरल लॉ के प्रोविजंस को लगा देंगे और यहाँ पे जो है मतलब बेसिकली पुलिस जो है ये काम करेगी और इस तरीके से इस पूरे के पूरे प्रोविजंस को मिसयूज़ किया जाएगा और स्पेशल लॉ के जो प्रोविजंस हैं उनको सही तरीके से हम इम्प्लीमेंट नहीं कर पाएंगे। मॉब लिंचिंग के ऊपर इन्होंने कहा है कि मॉब लिंचिंग का जो प्रोविज़न मर्डर के साथ डाला गया है वो गलत है, क्योंकि ऑलरेडी हमारे पास जो है वो 189 अनलॉफुल असेंबली वाला पार्ट है और अनलॉफुल असेंबली को या फिर हम देखें तो क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसी को और जो है बाकी अदर प्रोविज़न के साथ जो है हम हम यहाँ पे पढ़ते थे इन चीज़ों को। तो यहाँ पे ऑलरेडी अगर कोई ग्रुप एक मर्डर कमिट करता है तो उसके लिए हमारे पास ऑलरेडी मतलब लॉ है एक स्पेसिफिक, हमें इसको मर्डर के प्रोविज़न में नहीं डालना चाहिए और इसको इतना हार्श नहीं बनाने की ज़रूरत थी। इसके लिए इन्होंने यहाँ पे ये डाला है। इन्होंने ये भी कहा है कि the message seems to curb peaceful rallies and procession which is a fundamental right. तो यहाँ पे जो है वो अगर हम इस तरीके का प्रोविज़न लाएंगे तो यहाँ पे थोड़ा सा जो है वो इशू हो सकता है। देन इन्होंने टेररिस्ट एक्ट पे कहा है कि टेररिस्ट एक्ट के लिए हमारे पास ऑलरेडी टाडा और पोटा का स्पेशल लॉ था जिसको हमने रिपील कर दिया है और हमने अब क्या किया है कि टेररिस्ट एक्ट को जो है सेक्शन 113 मतलब कि बी एन एस के 113 से 113 में जो है पनिशेबल किया है। ये भी एक तरह से आर्बिट्रेरी पावर देगा पुलिस को कि कोई भी पर्सन के ऊपर जो है वो टेररिस्ट का एक्ट का जो है, अब तो हमने आईपीसी में लॉ बना दिया, मतलब हमने बीएनएस में लॉ बना दिया है, तो यहाँ पर जो है उनको क्या करेगा, उनको अपनी पावर का मिसयूज़ करने के लिए एक तरह से वे दे देगा। तो ये चीज़ भी यहाँ पे गलत होगी। देन काउजिंग एक्सीडेंट वाले जो केस है, जैसे कि आप सभी को मालूम है अभी सेक्शन 106 जो है वो जिसमें रैश एंड नेग्लिजेंट ड्राइविंग के थ्रू अगर एक्सीडेंट होता है तो उसको इम्प्लीमेंट नहीं किया गया है। उसमें जो सज़ा है दो साल से बढ़ा के पाँच साल कर दी गई थी और यहाँ पर अगर हिट एंड रन का केस होता है तो वहाँ पर दस साल तक की सज़ा रख दी गई थी। इसको अभी यहाँ पे यहाँ पे इम्प्लीमेंट नहीं किया गया है, लेकिन आने वाले टाइम में इसको इम्प्लीमेंट किया जाएगा। लेकिन इस प्रोविजंस को भी यहाँ पे जो है Delhi Bar Council ने गलत कहा है और कहा है कि इस प्रोविजंस में भी चेंज करने की ज़रूरत है। जो दो साल का यहाँ पे पनिशमेंट था वो दो साल का पनिशमेंट यहाँ पे सही था। देन यहाँ पे इन्होंने कहा है कि अगर Endangering sovereignty unity and integrity of India के ऊपर जो है इन्होंने एक नया पनिशमेंट, एक नया लॉ लाया है, नया ऑफेंस के बना बताया है कि 152 ऑफ सीआरपीसी में ये होगा। तो ये बेसिकली कोई नया लॉ नहीं है, ये सेडिशन को ही हमने थोड़े तरीके से मॉडिफाई करके यहाँ पे लाया है। तो ऑलरेडी इसमें जो पनिशमेंट हमने बढ़ाई है तीन साल से अब सात साल यहाँ पे जो पनिशमेंट कर दी, ये इन्होंने कहा है कि अब गलत है। दूसरी बात इन्होंने ये भी कहा है कि बहुत सारे सुप्रीम कोर्ट के केसेस में ये चीज़ कही गई थी कि इस प्रोविजंस को हटाने की ज़रूरत है, ये एक कॉलोनियल पीरियड का टाइम में एक लॉ लाया गया था और इसको हम अभी लेके चल रहे हैं, तो इसको हटाने की ज़रूरत है। लेकिन अगेन हमने इस लॉ को एक दूसरे फॉर्म में फिर से डाल दिया है यहाँ पे, और ठीक है, और इस प्रोविजंस को जो है पुलिस को एक तरह से कहने का इनका कहना है कि एक तरह से अनरेगुलेटेड पावर देगा, अनबेडल्स पावर देगा, और इस तरीके से इस चीज़ों को एक तरह से सेम वही हम 124 ए जो सेडिशन की बात कर रहा था उसको हम फिर से जो है इम्प्लीमेंट करेंगे, उसके पनिशमेंट और उसकी जो ऑफेंसेस हैं उन सब चीज़ों को हम फिर से यहाँ पे हम लेके आ रहे हैं सेक्शन 152 के तहत। Then false and misleading publication of information के ऊपर जो है इन्होंने एक पॉइंट यहाँ पे कहा है। उसके बाद जो है यहाँ पे आपका आगे हम बढ़ेंगे तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा पनिशमेंट का जो इन्हांसमेंट किया गया है, जैसे कि पहले अगर हम आईपीसी में देखें तो 11 ऐसे सेक्शन थे जो डेथ पेनल्टी की बात करते थे, अभी के टाइम में 16 ऐसे सेक्शन है जो डेथ पेनल्टी की बात करते हैं। पहले 34 ऐसे सेक्शन थे जो लाइफ इंप्रिजनमेंट की बात करते थे और अभी जो है 72 ऐसे सेक्शन है जो कि लाइफ इंप्रिजनमेंट की बात करते हैं। तो इन्होंने कहा है कि जो आपने पनिशमेंट बढ़ाया है इतना ज़्यादा बहुत सारे केसेस में, वो जो है वो गलत है, उसमें इतना ज़्यादा बढ़ाने की जो है नहीं ज़रूरत थी। इनका कहना है we are afraid that this will help in combating crimes, ठीक है, इनका ये यहाँ पे कहना है। देन वीडियो ट्रायल के बारे में इन्होंने कहा है कि वीडियो ट्रायल जो है का जो प्रोसीजर यहाँ पे लेकर आया गया वो भी सही नहीं है। वीडियो ट्रायल में एडवोकेट्स को अपने क्लाइंट से मिलने का मौका नहीं मिलेगा, क्लाइंट्स अपनी सारी बातें एडवोकेट्स को नहीं बता पाएगा और एक तरह से सही तरीके से एडवोकेट फिर उसको रिप्रेजेंट नहीं कर पाएंगे अगर उनका जो एक्यूज्ड है, उनका जो क्लाइंट है वो बेसिकली अगर जेल में है और एडवोकेट उसको कोर्ट में रिप्रेजेंट कराए तो, तो क्योंकि अगर जब एक्यूज़ को या हम कह लें क्लाइंट जो है उसके, उसको कोर्ट में लाया जाता था तो वहाँ पे उनसे उनकी बातें होती थी, सारी बातें वो बताते थे कि जेल में उनके साथ क्या हो रहा है नहीं हो रहा है। लेकिन वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में ये चीज़ें नहीं हो पाएंगी, सही से एडवोकेट अपने क्लाइंट से नहीं मिल पाएंगे, तो यहाँ पे एक फेयर ट्रायल जो है वो सही तरीके से नहीं हो पाएगा। फिर यहाँ पे एग्जामिनेशन, क्रॉस एग्जामिनेशन भी सही तरीके से यहाँ पे नहीं हो पाएगा। Then admissibility of documentary evidence जो है वो उसके ऊपर इन्होंने बात किया है एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के ऊपर कि भाई इसमें भी बहुत सारे जो चेंजेस आपने किए हैं, इलेक्ट्रॉनिक और डिजिटल एविडेंस की आपने जो बात करी है, इसमें भी बहुत सारी जो है गड़बड़ियाँ हैं, इसमें भी बहुत सारी चीज़ों को चेंज करने की यहाँ पे ज़रूरत है, ठीक है। तो ये बहुत सारे अमेंडमेंट्स हैं जो कि बार Delhi Bar Council ने यहाँ पे रिकमेंड किया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं सारे जितने भी लोग हैं इनका सबका सिग्नेचर है, vice chairman, former chairman, ex vice chairman और सेक्रेटरी, इन सब का यहाँ पे सिग्नेचर है। इन्होंने एक तरीके से यहाँ पे कहा है कि ये बहुत सारी चीज़ें हैं जो अभी भी ज़रूरत है कि new criminal law में ऐड होनी चाहिए और कुछ जो चीज़ें आपने एक्स्ट्रा ऐड कर दी है उनको रिमूव करने की ज़रूरत है, ये चीज़ें यहाँ पे नहीं होनी चाहिए। तो हम अब जब एक नया लॉ ला रहे हैं ऑलरेडी तो हम उसको बहुत अच्छे तरीके से लाएं, वहाँ पे जो लॉ को जानने वाले हैं उनका वहाँ पर रिकमेंडेशन लेना ज़रूरी है। तो मेरे को लगता है कि यहाँ पे Delhi Bar Council का ये स्टेप बहुत ही अच्छा है। अब यहाँ पे देखने को मिलता है कि क्या Amit Shah जी इस स्टेप पे कुछ वर्क करते हैं, क्या इन सारे सजेशन को या कुछ भी सजेशन को यहाँ पे ऐड किया जाएगा, ये देखना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जैसे ही कोई अपडेट आएगी हम आपको अपडेट करते रहेंगे। आपके लिए एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन है कि legalstix law school judiciary का रामबान कोर्स लेकर आया है। इस रामबान कोर्स को हम बड़े ही रीजनेबल प्राइस पे सारे स्टूडेंट्स को अवेलेबल करा रहे हैं जो किसी भी स्टेट की तैयारी कर रहे हैं। 20 स्टेट के सारे local laws, major laws, minor laws को इस सिलेबस में हमने कवर किया है और ये जो है आपको मिलता है सिर्फ और सिर्फ इक्कीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में। लेकिन अगर आप मेरा कोड यूज़ करेंगे के आर के ट्वेंटी तो आपको बीस परसेंट का यहाँ पे एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिलता है। ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियो पाने के लिए हमारे जितने भी सोशल मीडिया हैंडल्स हैं उसको फॉलो करें। यहाँ पर हम डेली अपडेट्स जो हैं वो डालते रहते हैं और ऐसे ही वीडियो पाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिलती रहे। मिलते हैं ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियो के साथ, तब तक के लिए good bye and take care.